हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर रवि कश्यप आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ग्लेनमार्क फार्मेसी की एक सबसे बढ़िया एंटीबायोटिक दवा के बारे में कि इसके यूज़ क्या हैं, साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, ये सब जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। कृपा करके वीडियो अंत तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे कम चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको आसानी से मिल सकें। Milibact 1.5 ग्राम इंजेक्शन में दो तरह के कंटेंट पाए जाते हैं, जिसका फर्स्ट कंटेंट है सेफ्ट्रिएक्सोन और दूसरा जो है सल्बेक्टम। सेफ्ट्रिएक्सोन जो इंजेक्शन है वो 1000 एम जी इसमें होता है और सल्बेक्टम 500 एम जी इसमें पाया जाता है। इसको ग्लेनमार्क फार्मेसी बनाती है, जो कि एक रियल फार्मेसी है। अब इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ये 1.5 ग्राम इंजेक्शन आपको 195 रुपीज़ में आपको हर फार्मेसी पर अवेलेबल होगा। Ceftriaxone Milibact 1.5 ग्राम इंजेक्शन एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन है जो टाइफाइड के बुखार को कम करती है, मतलब ख़त्म करती है। यह मलेरिया में भी इस्तेमाल किया जाता है। यदि आपको पीलिया है, जॉन्डिस है, तो ये जॉन्डिस वाले पेशेंट को भी इसका इस्तेमाल दिया जाता है। यदि आपके पैरों में सूजन है, ओडीमा है, तो ये उस सूजन को भी कम करता है। यदि आपके किडनी में इन्फेक्शन है तो ये किडनी इन्फेक्शन को भी कम करता है। यदि आपका लीवर प्रोफाइल डिस डिसफंक्शन है तो ये लीवर प्रोफाइल को भी ठीक करता है। ये एंटीबायोटिक दवा बहुत सारे कारणों में यूज़ होता है। यदि किसी पेशेंट का एक्सीडेंट हो गया है, एक्सीडेंटल पेशेंट है, तो उस एक्सीडेंटल पेशेंट को भी Milibact 1.5 ग्राम इंजेक्शन दिया जाता है। इसके डोज के बारे में बात करें तो ये दिन में टीडीएस और बीडी दोनों प्रकार पेशेंट को दे सकते हैं। यह पेशेंट के कंडीशन के अकॉर्डिंग ही पेशेंट को दिया जाता है। अब इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें कि इसके साइड इफ़ेक्ट किस प्रकार हैं, तो इसके साइड इफ़ेक्ट जो हैं नोजिया एंड वॉमिटिंग, त्वचा पर रैशेज़ होना, सांस नीचे ऊपर भागना, चक्कर आना, मतली आना, सिर में दर्द होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। यदि को इनमें से कोई भी सिम्टम आपको दिखाई देते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से इसके बारे में सलाह लें और इसको, इसके से इसकी पूरी परामर्श लें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।